हरियाणा विधानसभा का बजट सत्र पांच मार्च से शुरू होगा। इस सत्र के दौरान सोशल डिस्टेंस व कोविड गाइडलाइन को फॉलो किया जाएगा। आपको बता दें कि ये जानकारी हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने चंडीगढ़ में पत्रकारों से रूबरू होते हुए दी है। उन्होंने पत्रकारों के सवालों का जवाब देते हुए कहा कि अभी तक विपक्ष की ओर से कोई अविश्वास प्रस्ताव नहीं मिला है। उन्होंने ये भी कहा कि नियम कहता है कि सदन की कार्यवाही से एक घंटा पहले अविश्वास प्रस्ताव लाया जा सकता है, जिस पर सदन में अठारह विधायकों का अनुमोदन सदन में जरूरी है। अगर ऐसा होता है तो अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा की जाएगी, जिसके बाद उस पर चर्चा होगी और वोटिंग के लिए समय तय किया जाएगा। सुनिए हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने क्या कुछ कहा।
सर, बजट सत्र पाँच तारीख से शुरू हो रहा है, क्या कुछ तैयारियां रहेंगी? अविश्वास प्रस्ताव को लेकर के क्या स्टेटस है और क्या कोविड प्रोटोकॉल का नियम इस बार रहने वाला है?
देखिए, जहां तक सत्र की बात है, हरियाणा मंत्रिमंडल की ओर से पाँच मार्च को प्रस्तावित किया गया है। नोटिफिकेशन आदरणीय राज्यपाल महोदय की तरह किया जाएगा और जो ही नोटिफिकेशन आता है तो उसी दृष्टि से हम विधानसभा सत्र के अंदर, इस विधानसभा के अंदर ये सत्र करने के लिए तैयार हैं। जहां कोविड प्रोटोकॉल की बात है, चंडीगढ़ की जो गाइडलाइंस हैं उनकी गाइडलाइंस के अनुसार ही हम ये जो सत्र है वो करेंगे। यदि आवश्यकता होगी तो हम जिस प्रकार से हमने पहले किया था, कोविड गाइडलाइंस के तहत डिस्टेंस, दो गज का डिस्टेंस रख करके हम विधानसभा का सत्र करेंगे। और पिछली बार भी हम जो हमारे दर्शक दीर्घा है उसके अंदर किसी भी दर्शक को हम अलाउ नहीं कर पाए थे और मीडिया का भी हमने हरियाणा निवास के अंदर उसका अरेंजमेंट किया था। तो ये सत्र भी मुझे लगता है कि उसी नियमों के तहत होने जा रहा है।
जी, अविश्वास प्रस्ताव को लेकर
जहां तक अविश्वास प्रस्ताव की आपने बात कही, अभी तक इस बारे में कोई सूचना विधानसभा को नहीं आई है, लेकिन नियमों के मुताबिक किसी भी विधानसभा की बैठक से एक घंटा पहले कोई भी सदस्य जो है वो अविश्वास प्रस्ताव ला सकते हैं। और लेकिन नियम ये है कि वो विधानसभा के अंदर बैठक के अंदर अविश्वास प्रस्ताव के बारे में पढ़ करके सुनाएंगे और यदि कम से कम अठारह जो माननीय सदस्य हैं उनकी सपोर्ट करते हैं तो उस अविश्वास प्रस्ताव के ऊपर चर्चा हो सकती है।
इस बार क्या हरियाणा का नाम रहेगा कानूनों में जो बैठक रही थी?
हाँ, देखिए, एक दो महीने पहले लगभग हमने एक कमेटी का गठन किया गया था, जिसके अंदर इस बात को लेकर के कि हरियाणा प्रदेश के अंदर, हरियाणा विधानसभा के अंदर जो नियम लागू हैं उनके अंदर पंजाब का नाम मेंशन किया गया है, जबकि लागू होते हैं वो हरियाणा के ऊपर लागू होते हैं। तो हमने ये एक कमेटी बनाई थी जिसमें ये देखा जाए कि किस प्रकार से पंजाब की जगह हरियाणा का नाम वहाँ पर इंक्लूड किया जा सकता है और कमेटी की रिपोर्ट आ चुकी है और उस कमेटी के आधार पर आज एक बैठक रखी गई है और उसमें निर्णय हो जाएगा। और मुझे लगता है कि आने वाले सत्र के अंदर ये जो हम बिल है, ये जो प्रस्ताव है, इसको पास करेंगे।
ठीक है, यानी हरियाणा का ही नाम आएगा।
हाँ बिल्कुल, देखिए पंजाब के स्थान पर जितने भी बिल हैं उनके अंदर हरियाणा का नाम इंक्लूड होगा।
ठीक।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.